आज इस वीडियो में हम बात करेंगे टाटा पावर के बारे में, टाटा पावर के Q3 के रिजल्ट्स के बारे में। उससे पहले वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को करना है लाइक, फ्री है, कर दीजिए, हमें भी अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा। लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दीजिए, दोनों ही फ्री है। उसी के साथ साथ डिस्क्लेमर नहीं पढ़ा तो वो भी पढ़ लीजिए, वो पढ़ना भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। बात करें टाटा पावर की तो आज आने वाले हैं इनके Q3 के नतीजे। उससे पहले काफ़ी लोग पूछ रहे थे सर स्टॉक में, जैसे कि आपने IRCTC में कहा था कि कुछ नहीं करना ही ज़्यादा अच्छा होगा और अगर करना भी है तो ऑप्शन के ज़रिए करना है। और काफ़ी लोगों ने आज सुबह मुझे कहा भी कि सर प्रॉफिटेबल एग्जिट हमें मिला है आ, क्योंकि आईवीज उतनी ड्रॉप नहीं हुई जितनी मैंने एक्सपेक्ट की थी और काफ़ी अच्छी ओपनिंग आपको होती हुई देखने को मिली, करीब तीन परसेंट की गैप अप ओपनिंग होती हुई देखने को मिली और दोनों ही साइड कॉल पुट में उतना ज़्यादा कोई आपको ड्रॉप आता हुआ देखने को नहीं मिला, तो एक अच्छी एग्जिट मिली। अब टाटा पावर में क्या करें, देखिए टाटा पावर की अगर मैं बात करूं तो चार्ट क्लियरली अगर एक शब्द में किसी को जानना है क्लियरली तो वो ये है कि चार्ट बेरिश है। चार्ट बेरिश है, चार्ट में कोई भी बुलिश सिग्नल नहीं है। तो भले रिजल्ट कैसे आवे, रिजल्ट अच्छे आने के बाद चार्ट चेंज हो या पहले चेंज हो वो मुझे नहीं पता, लेकिन चार्ट के अंदर एक बेरिश सिग्नल मुझे मिल रहा है। profit बुकिंग हुई है, दो दिन काफ़ी अच्छी profit बुकिंग हुई है। आज के दिन थोड़ा सा आपको रिकवरी होती हुई देखने को मिल रही है, ट्रेंड लाइन के आसपास आया है, वहाँ पर एक सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। फिलहाल अगर हम बात करें तो इसका मीन रिवर्जन पॉइंट, जो पिछला जो जोन बना रखा है उसका जो मीडियन पॉइंट निकल के आ रहा है वो आ रहा है दो सौ पच्चीस का लेवल। अभी ट्रेड कर रहा है दो सौ सैंतीस के आसपास और ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है दो सौ पैंतीस, दो सौ चौंतीस के आसपास, वहाँ पे एक अच्छा खासा सपोर्ट इसको मिल सकता है। रिजल्ट के <coughs> रिजल्ट के पहले इतनी शार्प profit बुकिंग यूजुअली नहीं एक्सपेक्ट की जाती। अगर किसी को कुछ पता है, कोई बड़े इन्वेस्टर को, कोई बड़े इंस्टीट्यूशन को या किसी इंटरनल प्लेयर को अगर कुछ पता है रिजल्ट के बारे में तो वो इतनी बड़ी profit बुकिंग करता है, वरना यूजुअली दस दस परसेंट की profit बुकिंग नहीं देखी जाती। कल आई थी सात परसेंट की profit बुकिंग, उसके पहले आई थी करीब एक परसेंट की profit बुकिंग, यानी आठ नौ दस परसेंट के आसपास की profit बुकिंग आ गई है। तो यूजुअली इतनी profit बुकिंग देखी नहीं जाती है। अब यहाँ पर जो भी होगा ना वो बड़ा होगा, एक चीज़ मैं क्लियरली कह सकता हूँ। IRCTC में मैंने कहा था कि साइडवेज हो सकता है, कंसोलिडेशन में जा सकता है, तो आप आपके रिस्क पे ही ऑप्शन के साथ ट्रेड लीजिएगा, ठीक है। वहाँ पे आपको प्रॉफिटेबल एग्जिट मिला। लेकिन टाटा पावर में चार्ट में दिख रहा है कि जो भी होगा बड़ा होगा, either on the higher side और on the lower side. Trend line support पे खड़ा है, पॉज कैंडल बनाया है आज के दिन चार्ट के अंदर। कल इसका कंटिन्यूएशन या तो हायर साइड पे होगा, हायर साइड पे भी होगा तो तीन चार परसेंट का आपको मूव मिलेगा, या तो इसका कंटिन्यूएशन कल के दिन आपको लोअर साइड पे देखने को मिलेगा, यानी तीन चार पाँच परसेंट का फॉल आपको नीचे के बाजू भी आता हुआ देखने को मिल सकता है।
तो सिंपल मेरा ओपिनियन इसमें ये होगा कि अगर किसी नॉन अग्रेसिव, जो अग्रेसिव नहीं है ट्रेडर, उसने आईआरसीटीसी में पोजीशन नहीं बनाई थी, तो उसको मैं एक बार राय दूंगा कि यहाँ पर मैं डिस्क्लोजर डिस्क्लेमर दे दूँ, मैं रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ। यहाँ पर अगर आप चाहो, अगर थोड़ा सा आप रिस्क उठा सकते हो तो यहाँ पर मैं कहूँगा कि आप एक पोजीशन बना के लेके जाएं, कॉल पुट दोनों बाय करें। बस एक ही प्रॉब्लम है आईवीज का और साइडवेज का। अगर साइडवेज खुल गया तो आपको लॉस होगा, और अगर आईवीज बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो गई तो आपको लॉस होगा। आईवीज इतनी ड्रॉप नहीं होनी चाहिए क्योंकि अभी भी पंद्रह दिन बचा है एक्सपायरी को, दस पंद्रह दिन बचे हैं एक्सपायरी को। और मूवमेंट की बात करूँ तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एक बड़ा मूव आ सकता है, either on the lower side either on the higher side. और नेकेड अगर किसी को करना है तो बेरिश ही है चार्ट पैटर्न, तो अगर खाली अगर किसी को चार्ट पैटर्न के हिसाब से जाना है तो फिलहाल के लिए स्टॉक बेरिश पोजीशन पे ही खड़ा है। अगर किसी की नेकेड बेरिश पोजीशन है तो वो अपने रिस्क एपेटाइट के साथ स्टॉप लॉस टारगेट अचीव करे। लॉन्ग फ्रेश लॉन्ग करने की मैं राय अभी यहाँ पर नहीं दूंगा, कल देखा जाएगा, गैप अप खुलता है गैप डाउन खुलता है, उसके बाद हम देखेंगे कि फ्रेश लॉन्ग करना है कि नहीं। और फ्रेश लॉन्ग करना है तो वो 260 के ऊपर ही करना है, उसके पहले नहीं करना है, क्योंकि वो काफ़ी बड़ा सप्लाई जोन है। 250 से लेकर 260 दस रुपया काफ़ी बड़ा सप्लाई जोन है, तो वहाँ पर ही उसके पार हो, उसके ऊपर क्लोज करें तो ही हम एक फ्रेश लॉन्ग पोजीशन बनाएंगे। जब तक हम फ्रेश लॉन्ग पोजीशन नहीं बनाएंगे, शॉर्ट करना है किया हुआ है तो ठीक है, यहाँ पर फ्रेश शॉर्ट करने की भी अपॉर्चुनिटी नहीं है क्योंकि यहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड आपके फेवर में नहीं होगा। एक ही स्ट्रैटेजी यहाँ पर है कि आप कॉल और पुट दोनों बाय करके जाइए। अगर आईवीज ड्रॉप नहीं होते और मार्केट साइडवेज ओपन नहीं होता, खास करके टाटा पावर साइडवेज ओपन नहीं होता, तो आपको एक अच्छा गेन मिल सकता है कल के दिन, अगर गैप अप अच्छा खासा गैप डाउन अच्छा खासा खुलता है तो। ये है मेरा ओपिनियन टाटा पावर के रिलेटेड। तो ये था चार्ट के ऊपर। चार्ट बेरिश है, बेरिश पोजीशन है तो होल्ड कीजिए अपने टारगेट स्टॉप लॉस के साथ। फ्रेश लॉन्ग बनाने की राय मैं यहाँ पर अभी फिलहाल के लिए एज पर चार्ट नहीं दे सकता। रिजल्ट्स के बाद क्या टर्नआउट होता है वो देख के हम बिल्कुल डिसाइड कर सकते हैं। धन्यवाद।